जहां Congress नेता Sandeep Dikshit ने आम आदमी पार्टी संयोजक ArvindKejriwal पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए सीबीआई जांच की मांग की है। इसी मामले को लेकर पंजाब से हमारे ब्यूरो हेड स्वर्णजीत सिंह से संदीप सिंह ने खास बातचीत की। क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं।
हमारे साथ हैं जिन्होंने आज सीबीआई में ArvindKejriwal के खिलाफ कंप्लेंट किया है और बहुत बड़ा आरोप भ्रष्टाचार से जुड़ा लगाया है और आज हमारे साथ दीक्षित साहब हैं। बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार भाई साहब।
सबसे पहला सवाल स्वाभाविक है, आज चर्चा में है, पूरे नेशनल न्यूज बनी हुई है, क्या का, मतलब भ्रष्टाचार से संबंधित आपने कंप्लेंट की है सीबीआई को, क्या कारण रहा और ये तथ्य कहां से जुटा पाए?
देखिए ऐसा है, ये करीबन, अ, अ, आज से करीबन 15-20 दिन पहले, उस समय मैं सीधे-सीधे पंजाब नहीं आता था, लेकिन हम लोगों ने दिल्ली से जो बार-बार सुनते थे कि Kejriwal अपना कुछ दिल्ली मॉडल बना रहे हैं, तो हम लोगों ने अपनी तरफ से कोशिश की थी, उसके खिलाफ वीडियोस बनाकर मैं भेजता था। ये करीबन पिछले 15-20 दिन से चलता चला आ रहा था और अपने Congress सर्कल्स में और दिल्ली दिल्ली में फैलता होगा, पंजाब में क्या कितना गया कितना नहीं मुझे नहीं मालूम। तो आज से कोई दस एक दिन पहले मुझे एक हमारे जान पहचान के हैं जो यूएनडीपी से संबंधित काम किया करते थे, उनका फोन आया और उन्होंने वीडियो सा-, सराहा और कहा लेकिन एक इसके पक्ष पर आप टिप्पणी नहीं करते हैं। और उसने खैर कई परिभाषाओं के साथ Kejriwal के बारे में बताया, मैं उनमें नहीं जाना चाहूंगा अभी। तो उनका कि नहीं, और मैं आपको एक केस बताता हूं जिसमें, अ, हमने इनको संलिप्त पाया था 2006 में, और तब उसने मुझे ये पूरी डिटेल्स दी। तो अब ये था हमारे सामने कि या तो हम उसी समय इसको करते, तो मैंने कहा कि नहीं, अ, क्योंकि ये एक बड़ी हस्ती है आज, दूसरा क्या है कि इनके बारे में एक रेपुटेशन रहती है और कोई करे ना करे, ये खुद ही अपने आप को सबसे ईमानदार घोषित करते रहते हैं। तो मैंने फिर इधर उधर पता करना शुरू किया। आ, दस्तावेज क्योंकि यूएनडीपी के अंदर हैं, यूएनडीपी आरटीआई के घेरे में नहीं आती है तो मिल नहीं सकते थे। लेकिन जब मैंने पता कर लिया सोर्सेस से कि नहीं मेरे पास जो खबर है वो, अ, काफी हद तक सही है, तब फिर मैंने इसका खुलासा किया। और इसलिए मैंने कहा भी, मैंने ये कहा कि इस पर इंक्वायरी हो सीबीआई की, क्योंकि भारत जो है यूनाइटेड नेशंस का एक सदस्य है, इसलिए हमारे दायरे में पड़ता है, और उसके बाद पता चल जाएगा कि जो मुझे खबर मिली है वो सच है कि नहीं है।
इस समय जैसे आपने पंजाब की बात की, देखिए समय जो आपने चुना, या यूं कहें कि विरोधी भी अब इसके जवाब में शाम होते होते आम आदमी पार्टी से भी प्रतिक्रिया आनी शुरू हो जाएगी। समय जो है विधानसभा चुनाव को देखते हुए ही क्यों चुना गया? जैसा कि आपने कहा कि पहले मैंने सोचा कि मैं पंजाब नहीं आता था, तो दीक्षित साहब आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं ये चुनावी भी रंग देना चाह रही है Congress?
देखिए पहली चीज, मैंने ये जो वीडियो बनाए पंजाब दिल्ली मॉडल के बारे में, स्वाभाविक है जब पंजाब में चुनाव हो रहे हैं और पंजाब में ये मॉडल की बात कर रहा है तो किसी चीज को, किसी के क्लेम को के खिलाफ तो हम चुनाव में ही बात करते हैं। लेकिन जब ये जानकारी मुझे पिछले 10-15 दिन में मिली, नहीं तो हम तो इसको 2 साल 3 साल पहले दिल्ली में इतनी बार चुनाव हुए थे, हम तब भी इस्तेमाल कर सकते थे ना, बल्कि मेरे लिए तो फायदा होता। जिस समय हमारी मदर खड़ी थी चुनाव में या वो जा रही थी एस पीसीसी प्रेसिडेंट, अगर इतनी खबर होती तो हम तो तब इसका इस्तेमाल कर लेते। और मैं एक और चीज बताऊं, ये जो पैसा इनको मिला था इसमें दिल्ली सब उस समय की दिल्ली सरकार भी का भी उसमें रोल था। तो अगर हमें पता होता तो ये तो पहले से पता चल जाता। अब आप इसको कहें टाइमिंग क्या, हमारे हिसाब से टाइमिंग अब चुनाव के बीच में मिला तो मिला है। क्योंकि मैं एक और चीज पूछना चाहूंगा ना आम आदमी से, दूसरों के बारे में जब ये चुनाव के समय तमाम खबरें उठाते हैं, आपको याद होगा इन्होंने शीला जी के बारे में, हम सबके बारे में, दिल्ली सरकार में जब 2013 के चुनाव हो रहे थे तो उसके पहले भ्रष्टाचार के आरोपों की एक झड़ी लगा दी थी, उसके बाद कभी सुना?
उसी से जुड़ा मेरा उसी से जुड़ा मेरा सवाल है, जब आम आदमी पार्टी की नींव रखी गई, आधारशिला रखी गई, तो, तो बहुत बड़ी फाइल लेकर के मीडिया के समक्ष आया करते थे अरविंद Kejriwal कि शीला दीक्षित के खिलाफ मेरे पास इतने ज्यादा सबूत हैं, और चरणजीत सिंह चन्नी को दिखाने के लिए वो लाखों बिजली के बिल भी लेकर के आए थे। तो क्या लगता है कि वो प्रूफ, क्या प्रूफ कागजी रहते?
सर मैं उसको उस प्रूफ का आपको बता देता हूँ। ये वैसे मुझे एक बहुत बड़े बीजेपी के नेता हैं विजय कुमार मल्होत्रा जी, उन्होंने मुझे एक दिन बताया, बातचीत होती कभी कहीं मिले थे, तो उन्होंने कहा कि साहब जब शीला जी हार गई और उसके बाद की मतलब कुछ समय बाद की बात है, बीजेपी एक डेलीगेशन लेकर इनसे मिलने गया Kejriwal से, और डेलीगेशन में उनकी ये डिमांड थी कि आपने शीला जी के खिलाफ ये सब कहा है, आप उनके खिलाफ इंक्वायरी क्यों नहीं कराते हैं। और बीजेपी ने अपनी तरफ से कुछ उनको कागज पेश किए, पेपर कटिंग। तो अरविंद Kejriwal ने अपनी तरफ से एक साढ़े तीन सौ पेज का डॉक्यूमेंट टेबल पे रखा। ये कह रहे हैं कि मैंने जब डॉक्यूमेंट देखे तो पेपर कटिंग थे, मतलब वो आदमी जो साढ़े तीन सौ पेज लेके घूमता था वो सिर्फ पेपर की कटिंग थी, उसके पास एक कतरा भी प्रूफ नहीं था। फिर मैं आपको दूसरी चीज बताता हूं, ये क्योंकि दिल्ली सरकार के अधिकारियों ने मुझसे ये बात कही, और आप चाहें तो कभी मनीष सिसोदिया और Kejriwal से पूछ लीजिएगा। वैसे एक चीज बताइए, इस चीज में वो कभी जवाब नहीं देंगे, उनका पुराना काम है कुछ बोलना और भग जाना। इन्होंने दिल्ली सरकार को, ये मुझे अधिकारियों ने बताया कि एक बार इन्होंने रात को सारे अधिकारियों को बुलाया और कहा कि हमें भ्रष्टाचार की सारी फाइलें देखनी है, और करीबन 500-700 जितने प्रोजेक्ट्स हुए थे शीला जी के समय में, सब फाइलों को बुलवा लिया। उसमें सुना है सर रातों रात प्रशांत भूषण जी उस समय इनके साथ होते थे, वो बैठे, योगेंद्र यादव बैठे, और 8-10 दिन बाद थक के इन्होंने फाइलें हटा दी क्योंकि इन्हें कुछ नहीं मिला। बल्कि मुझे तो कुछ अधिकारी बताते हैं कि इन्होंने गाली गलौज भी की कि तुमने पन्ने फाड़ दिए, तुमने डेटा हटा दिया, और अधिकारियों ने कहा साहब ऐसी फाइलों में बर्बादी नहीं होती है। तो एक बार मुझे याद है कि असेंबली में भी इनसे पूछा गया था कि आपने कोई केस क्यों नहीं किया, तो उनका के साहब मेरे पास प्रूफ नहीं है। और एक मैं बात जरूर आपको बताऊंगा, ये बड़ी मुस्तैदी से अपने आप को कैसे बचाता है, ये बार बार आपको ये कहेगा कि साहब दिल्ली पुलिस मेरे हाथ में नहीं है और एंटी Corruption ब्यूरो मेरे पास में नहीं, इसलिए मैं इंक्वायरी नहीं करवा पाया। माना नहीं है, लोकपाल तो है, आप और मैं भी साधारण व्यक्ति हैं,
लोकपाल को लेकर के ही तो आम आदमी।
और, और तो लोकायुक्त और लोकपाल के लेकर तो इतना बड़ा आडंबर इन्होंने बनाया था।
दूसरा, इनको कौन रोकता था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, जैसे आज मुझे कुछ प्रूफ मिला है, मैंने अपना वीडियो बनाकर जारी किया, मैंने आज आपके सामने मैं बात कर रहा हूं, तो कर देते, सारी फाइलों में अगर धांधली होती तो कर देते। इस आदमी का पूरा भ्रष्टाचार का जो नाटक है केवल फ्रॉड पर था। उस समय देखिए, दुर्भाग्य की बात Congress की है कि एक माहौल बना था Corruption का, इसका उसका, तो उसमें उस बहती गंगा में इसने भी हाथ धो लिया।
आपने बात की कि कोई प्रूफ नहीं मिला, लेकिन एक बात ये बार बार करते हैं और पंजाब में इस समय आम आदमी पार्टी जो है लगातार प्रचार प्रसार भी कर रही है, लेकिन एक मेरा छोटा सा मैं आपकी प्रतिक्रिया चाहूंगा कि पराली को लेकर के दिल्ली के मुख्यमंत्री बार बार ये जरूर कहते हैं कि धुएं से ग्रस्त हो गई जब आ, आ, खेती की एक बात आती है और पंजाब के ऊपर निशाना साधा जाता है, तो एक्चुअल रियलिटी क्या है?
देखिए साहब, पहली चीज तो आप तो पंजाब के हैं, क्या पिछले छह सात साल में पराली जल रही है? पहले नहीं जल रही थी क्या? शीला जी के समय भी जल रही थी ना। आपको याद होगा 92, 93, 94 में यह हाल था कि दिल्ली इस चीज के लिए जानी जाती थी कि आप दिल्ली के अगर सड़क पे निकलो तो कॉलर गंदे हो जाएंगे, काले हो जाएंगे, इतना बुरा हालत था। आज से ज्यादा खराब हालत थी एनवायरनमेंट की। मैडम ने हरित कवर बढ़ाया, किसी को शायद पता हो या ना पता हो, दिल्ली एक ऐसा प्रदेश है जिसका 10 से 15 गुना ग्रीन कवर बढ़ा। सीएनजी की हमने बसेस लेकर आए, ऑटो और बसेस को पूरा सीएनजी में किया, ठीक है। उसके साथ साथ बहुत सी हमारे यहाँ कंस्ट्रक्शन की माइनिंग होती थी, वो बंद की। दिल्ली में सारी पोल्यूटिंग इंडस्ट्रीज करीबन 400-500 थी, उनको बंद किया। माहौल बदला, वातावरण बदला। शीला जी को तो आपने कभी नहीं सुना होगा ये कहते हुए कि पंजाब की पराली, पंजाब की पराली। देखिए, जिसको काम करना होता है, जो काम करता है, इसको फायदा यह था कि दूसरों पे उंगली उठाकर, क्योंकि इसकी कहीं सरकारें नहीं है, इसकी कोई जिम्मेवारी नहीं है, इसलिए इसने पराली को लेकर एक बहुत बड़ा एक झूठ तंत्र बनाया और वो तब उसकी हवा निकल गई जब पिछली बार दिल्ली का बुरा हाल था। दिल्ली का तो इतना बुरा हाल था कि आपको शायद पता होगा कि नहीं कि दो महीने दिल्ली के स्कूल कोविड के लिए नहीं बंद हुए, खराब पोल्यूशन के लिए बंद किए गए थे।
अब स्कूलों की बात आपने की,
उसमें जब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इनका एफिडेविट गया और सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का गया, तो पता चला कि दिल्ली की जो हालत है उसमें केवल छह या सात परसेंट कंट्रीब्यूशन पराली का होता है। और वो भी समझ लीजिए पराली कितने दिन जलती है साहब, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, बाकी ग्यारह महीने कौन सी पराली जलती है, किसकी क्या जलती है, उसका आज तक खुलासा नहीं किया।
आपने स्कूल की बात की, शिक्षा का स्तर जो है दिल्ली का ही, यहीं पंजाब में आम आदमी पार्टी बोल रही है दिल्ली मॉडल साहब हम लेकर के आ रहे हैं और आप जाकर के हमारे स्कूल देखिए। मनीष सिसोदिया ने सरकारी स्कूलों का नवीनीकरण कर दिया और अब लोग जो है निजी स्कूलों में नहीं बच्चों को डाल रहे हैं, सरकारी स्कूलों में डाल रहे हैं। तो आप कह रहे हैं कि स्कूल बंद किए गए।
चलो इसका भी मैं आपको दो तीन मिनट अगर आपके पास हो तो इसका भी मैं खुलासा कर देता हूं साहब। पहली चीज तो दिल्ली में इन्होंने प्रॉमिस किया था कि हम 500 नए स्कूल बनाएंगे।
पिछले सात साल में शायद दस या बारह बने। जब हम लोगों की सरकार हारी तो दो, एक हजार बारह स्कूल थे, आज शायद एक हजार सोलह या सत्रह स्कूल हैं। इन्होंने क्या किया, नए स्कूल बनाने की जगह कुछ कमरों में बाईस से चौबीस हजार इन्होंने नए कमरे और उनका सौंदर्यीकरण किया है। वो किया है, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन वो तो हमारे समय भी हो रहा था। आप चाहें तो मैं आपको तस्वीरें भेज देता हूं। 2010-11 से दिल्ली के स्कूलों के सौंदर्यीकरण का काम चालू हो गया था। उसमें कमरे सुंदर होने लगे, उनमें पेंटिंग बनने लगी, बाथरूम बदलने लगे, ड्रिंकिंग वाटर बदलने लगा, तमाम काम हुआ। फर्क सिर्फ यह है कि शीला जी इश्तहारों में नहीं जीती थी, ये एक एक कमरा भी करता है तो उसका इश्तहार करता है। दूसरा मैं एक और आपको बताऊं, ये कुछ ही सरकारी अस्पताल हैं। आपने देखा होगा एक बार मनीष सिसोदिया जी आए थे, उन्होंने पंजाब में राजनीतिकरण करके एक स्कूल में घुस के प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पहले तो वो वाहियात बात है, किसी स्कूल का आपको राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए। दिल्ली के आप किसी स्कूल में नहीं जा सकते, यही अंदर से जो फोटो खींच के बाहर भेजते हैं वही आपको मिलती है। अगर आप रैंडम में कह लें कि इन हजार स्कूलों में मैं इन पच्चीस में जाना चाहूंगा तो आपको अलाउ नहीं होता है। फिर एक और बात आ जाती है, अब रिजल्ट किया जाइए, ठीक है। इन्होंने कहा कि साहब हमने दो गुना, तीन गुना, चार गुना बजट किया है, तो अंततः तो भाई साहब हम बच्चे इसलिए भेजते हैं ना स्कूलों में कि उनको रिजल्ट अच्छे आए। शीला जी के समय पंद्रह साल में हमारे यहाँ चौसठ परसेंट बच्चे पास होते थे बारहवीं में। जब सरकार हारी है तो नाइन्टी परसेंट पर पास परसेंटेज पहुंच गया था। पंद्रह साल में छब्बीस परसेंट की इंप्रूवमेंट। इनके सात साल में ये नाइन्टी फाइव परसेंट पर है, मतलब इतना इन्होंने पहाड़ खोद दिया। अब ये क्या करते हैं, पिछले साल जब बोर्ड के इम्तिहान नहीं हुए और घर में इम्तिहान हुए तो सत्तानवे, नाइन्टी एट परसेंट वो ऑल इंडिया रिजल्ट है। जब बोर्ड ही नहीं हुए तो आप कंपेयर थोड़ी कर सकते हैं। दूसरी चीज, तो इनके पांच, इनके सात साल में पांच परसेंट, हमारे पंद्रह साल में छब्बीस परसेंट इंप्रूवमेंट। अब बता दीजिए इंप्रूवमेंट किसने किया, लेकिन हमने ढोल नहीं पीटा। दसवीं, बारहवीं से भी ज्यादा दसवीं इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। हमारे समय बत्तीस परसेंट बच्चे पास होते थे, जब शीला जी चुनाव हारी हैं तो नवासी परसेंट पर पास पहुंच गया था। पिछले साल मालूम है पास परसेंटेज क्या था? सेवेंटी परसेंट। जब क्योंकि क्या हुआ दो हज़ार नौ या दस में आप, आपको नहीं सर सुनिए तो नौ, नौ या दस में बोर्ड इम्तिहान बंद हो गए थे दसवीं के, तो ये नवासी नाइन्टी परसेंट का पास परसेंटेज Congress के अंदर दो हज़ार नौ दस का मैं बताता हूं।
तब भी कोरोना चल रहा था।
फिर बीच में सात आठ साल बोर्ड इम्तिहान नहीं हुए तो मैं उनको नहीं कोट करूंगा क्योंकि निन्यानवे परसेंट बच्चे पास होते थे। जब दोबारा दो साल पहले बोर्ड के इम्तिहान चालू हुए तो दो हज़ार सत्रह अठारह में सिर्फ अड़सठ परसेंट बच्चे पास हुए और उसके अगले साल सिर्फ बहत्तर परसेंट बच्चे पास हुए। ये आंकड़े तो आपको कभी नहीं बताते। तो ये कौन से सुंदर कमरे हैं भाई, कौन से बाथरूम है जिसमें बच्चे फेल हो रहे हैं? फिर ये बताते ना, बार बार कहते हैं कि साहब प्राइवेट स्कूल से बच्चे भाग के सरकारी स्कूल में आते हैं। ये तो सबसे हास्यास्पद है। जब हमारी सरकार चुनाव हारी थी तो दिल्ली में सोलह लाख दस हजार बच्चे पढ़ते थे। कितने साहब? सोलह लाख दस हजार बच्चे। और मेरे पास रिपोर्ट पड़ी हुई है स्वयं सिसोदिया जी की, जिसमें कहा गया कि तब करीबन उनतीस परसेंट बच्चे प्राइवेट में पढ़ते थे। दो हजार तेरह चौदह की बात है। आज आबादी बढ़ गई दिल्ली की सात साल में, तो बच्चे भी बड़े होंगे।
सोलह लाख दस हजार से बच्चे आज आ गए पंद्रह लाख दस हजार, मतलब बच्चे दिल्ली सरकार के स्कूलों में कम हुए। और जहां हमारे यहाँ 27, 28, 29% बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे, आज मनीष सिसोदिया की जो इकोनॉमिक सर्वे है 2010-11 का, वो, वो 21-22 का, वो कहता है कि वो 31% पे आ गए। तो भाई साहब आंकड़ों में तो बच्चे भाग के जा रहे हैं स्कूलों से, ये कौन से बच्चे आ रहे हैं यार?
आखिरी आखिरी मेरा सवाल है, नशा मुक्त पंजाब की बात की जा रही है तो और साथ ही Congress आरोप लगाती है कि हर गली हर नुक्कड़ में शराब की दुकानें खुल रही हैं।
सब दो चीजें, पहली चीज तो जिस तरीके से ये नई लिकर पॉलिसी आई है ये तो कमाल है। हमें मुझे जब मुझे पर्सनली कोई दिक्कत नहीं, आप खोलो, कोई पीता है नहीं पीता है उसकी अपनी भावना है। बहुत लोग इसमें मॉरल एंगल लगाते हैं कि आप शराबी बना दोगे, मेरा ये कि कोई शराबी है नहीं है वो जाने। बात ये थी कि दिल्ली में हम लोगों ने सरकार की तरफ से हम शराब बांटा करते थे, उसलिए उसमें फायदा ये था कि कुछ ही जगहों पर शराब के ठेके खुलते थे। जो सेंसिटिव इलाके थे, मंदिरों के पास, मस्जिदों के पास, गुरुद्वारों के पास, स्कूलों के पास, कॉलोनियों के पास नहीं खुलते थे और बड़ी लिमिटेड रूप में प्राइवेट को दिया जाता था। और उसमें भी ये था कि अगर आर डब्ल्यू ए ऑब्जेक्ट करे या कमर्शियल एरिया ना हो तो शराब के ठेके नहीं बढ़ते थे। ये साहब आए एक दिन, पता नहीं आपने वो वीडियो देखा है कि नहीं, इन्होंने एक बार ताल ठोक के कहा कि जब मेरी सरकार आएगी तो ये पॉलिसी आएगी कि हम आर डब्ल्यू ए से पूछेंगे और जब तक 50% औरतें हाँ नहीं करेगी हम एक भी ठेका नहीं खुलवाएंगे। लेकिन फिर, और मैं ये सीधा सीधा आरोप लगा रहा हूं, Uttarakhand का चुनाव आ रहा था, Goa का चुनाव आ रहा था और पंजाब का चुनाव आ रहा था, और इनका सारा चुनाव का मॉडल पेड वॉलंटियर के द्वारा होता है। तभी ये आबकारी की नई नीति लेकर आए, इन्होंने नीति खोली, 21 या 22 तरह पे किया, आज घर घर में शराब के ठेके खुल गए हैं और उसमें कुछ ऐसे नाम जुड़े हुए हैं जो आपके पंजाब में खुद ब्लैक लिस्टेड हैं। इसकी पूरी शराब की नीति चुनाव के लिए फंड इकट्ठा करने की थी और दिल्ली में अब वो भयानक हाल होने वाला है, क्योंकि दिल्ली की दिक्कत क्या है, सांस्कृतिक रूप में दिल्ली में जो पीने का कल्चर है वो बड़ा अग्रेसिव है और उससे आप देखिएगा पहले भी शराब की दुकानों के आसपास कोई महिला, कोई बच्ची, कोई स्कूल का बच्चा नहीं जा पाता था। आज जब घर घर खुलेगा तो दिल्ली का क्या होने वाला हाल होने वाला 3-4 साल में वो देखेंगे। लेकिन एक बात जो कोई नहीं बताता है और मैं गारंटी से कह सकता हूं, दिल्ली में ड्रग्स का हाल पंजाब से ज्यादा बुरा है। हमारे यहाँ करीबन 25 से 30 हजार बच्चे हैं जो 12 या 15 साल की कम उम्र के हैं, जो आज चरस और गांजा में लिप्त हैं। इसने एक बच्चे तक को रिलीफ देने का पिछले 5 साल में काम नहीं किया। पंजाब में क्या प्रॉमिस कर रहा है यही जाने।
पंजाब के लोगों के लिए कोई मैसेज शॉर्ट?
सर हमारा तो शॉर्ट मैसेज ये है, जिसने अच्छी खासी दिल्ली को बर्बाद कर दिया उसके ये मुफ्त वाले मॉडल को कम से कम आप पंजाब में मत अप्लाई करना। कोई मॉडल किसी प्रदेश में नहीं चलता है। हम लोग आपको पंजाब का एक अपना मॉडल दे रहे हैं, उसको देखिए, उसको आंकिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे Sandeep Dikshit जो कि बड़ी ही बेबाकी से सवालों के जवाब दिए और साथ ही आड़े हाथ तो लिया ही ArvindKejriwal को, लेकिन अब शाम होते होते आम आदमी पार्टी से प्रतिक्रिया आनी स्वाभाविक है। अब यह देखना होगा कि दिल्ली के मॉडल को अब चार दिन बकाया है केवल 20 तारीख आने को, और अब ये देखते हैं मतदाता अपना मन आखिरकार किस पार्टी के पक्ष में बनाता है। लेकिन आज जो ये राजनीतिक बम गिरा है आम आदमी पार्टी पर, इस पर राजनीति होना स्वाभाविक है। हमारी नजर इस पर बनी रहेगी। आप देखते रहें Har Khabar. कैमरा पर्सन हरदीप के साथ मैं स्वरन, चंडीगढ़ से।